प्लेस जेड़ स्काइर पॉन सी स्काइर इस इकॉर्ड दिवर्न देंसिटी एड एन पॉइंट पी बिंग रो इस इकॉर्ड दिए एक्स वाइजेड अब यहां पे भी वही है यह आपका इलिप्सॉइड है इसको हम सबसे पहले प्लेन में कनवर्ट कर देंगे तो और आफ दो यह एकॉर्ट कर दिया है यह प्लेस वी फ्लेस डब्लु इस इकॉल डी बान अब एक्स स्काइर अपॉन एक्स इकॉर्ड दिए है एक अंडर रूट यह वाइज इकॉल डी बी अडरू वी यह हो जाएगा X is equal to the A and root U, इसी तरीके से Y is equal to the B and root V और इसी तरीके से Z is equal to the C and root W, अब DX यह हो जाएगा आपका, Dx जब डिफ्रेंशेट करेंगे तो Dx हो जाएगा A upon, यह Dx आपका हो जाएगा, यह X is equal to the A, U की power 1 by 2, यानि X is equal to the A, और यह हो जाएगा 1 upon 2, or U की power 1 upon 2 minus 1, यानि हो जाएगा A by 2, और यह D-U हो जाएगा, or यह हो जाएगा U की power minus 1 by 2 D-U, तो यह नीच आएगा, यानि यह जाएगा आपका, Dx is equal to the A upon 2 under root U, और D-U, इसी तरीके से, आपका, D-Y हो जाएगा, B upon 2 root V, D-W, और D-Z हो जाएगा, C upon 2 root W, D-W, अब, तो अब मास निकालना है, हमको यहाँ पर, मास का क्या होता है, टिपल इंटीगर, रो, D-D-Y, D-Z, रो की वैलू है, KXYZ के common बाहर हो गया है, और AXYZ की वैलू, XYZ की वैलू क्या है, A upon, A, root U, B, root V, C, root W, और D-S, D-Y, D-Z आपको बता दिया है, A upon 2 root U, D-U, B upon 2 root V, D-W, C upon 2 root W, root C upon 2 root W, D-W, तो इसलिए वैलू हम put करेंगे, और सब cancel होके, आएगा, के A square, B square, C square upon 8, ये constant बाहर हो जाएगा, और अंदर बचेगा, वन, यानि कुछ नहीं, D-U, D-V, D-W, तो question number third को यहां तक देखिए, समझेए, कोई डाउट हो जो पूछिए, यहां तक देखिए, समझेए, कोई डाउट हो जो पूछिए, लेकिन जो कल आये थे, उन्हीं को समझ में आयेगा, जिन्होंने कल अटेंड नहीं किया, उनको दिख्कत हो जी, हाईट सुछिए, ये जो हाईट हो जो क पाईट हैं एाट एंट हो जो फटेए झाल झाल अब वहाँ पर इंटीगल के अंदर कुछ नहीं था इसलिए वन को लिख सकते यू को पावर जीरो व की पावर जीरो डब्लू की पावर जीरो लेकिन हमें फार्मूले में रेड्यूस करना है फार्मूला क्या है पावर में दिपावर में तर्मूला की वजे से जीरो लिख लेंगे यू की पावर बावर मैंने की पावर मैंने सन्दूपावरों मैंने माइनस वन दीविट गूंदंडंगीां खलें दाम एंगांगांध फ्लीं प्लेस एंट प्लेस्ट फ़र इस लिए यह एन के प्लेस से 21 11 है तो जये गामा वन ऑन डामा फ्लेसळ 12 प्लेस्टी प्लेसव इस्ट प्लेस प्लेस्टट फट्ट हई और अजिक कामा वबुच एफ टीच जिरो में ते इलिए है तरी ज्क्तिOver तो 8, 6 अफटी एट, तो ये हो गया, अब question number 4 देखिए, लेका है, find the volume of the solid surrounded by the surface, x upon a की power 2 by 3, y upon b की power 2 by 3, और z upon c की power 2 by 3 is equal to the 1, इस गर्व को भी क्या काम करेंगे, हम plane में convert कर देंगे, तो लिखेंगे, let x upon a की power 2 by 3 is equal to the u, तो y upon b की power 2 by 3 is equal to the b, और z upon c की power 2 by 3 is equal to the w, तो x हो जाएगा आपका, x is equal to the a, u की power 3 by 2, और y is equal to the b, b की power 3 by 2, z is equal to the c, w की power 3 by 2, तो dx हो जाएगा 3 by 2, a, u की power 1 by 2, d, u, और dy हो जाएगा 3 by 2, b, b की power 1 by 2, d, v, अब यह जो आपका कर्व है, यह आपका octane में होता है, यानि three dimensional में, सारे उसका value निकालना है, तो इसके phases 8 होते हैं, तो इसलिए यहाँ पर volume में 8 multiply किया गया है, तो हो जाएगा यह equal integral dx dy dz, अब dx dy dz की value रग देगे, 3 by 2 a, u की power 1 by 2, और 3 by 2 b, v, v, v की power 1 by 2, 3 by 2, c, w की power 1 by 2, d, u, d, v, d, w, जो common हो जाएगा, तो 88 cancel हो जाएगा आपका, इस तरह के से 27 a, b, c, constant है, बाहर आजाएगा, अब u की power 1 by 2 है, इसको l minus 1 में convert करेंगे, तो यह 1 by 2 है, तो इसको लिख सकते, 3 by 2 minus 1, जानो u की power 3 by 2 minus 1, v की power 3 by 2 minus 1, w की power 3 by 2 minus 1, dv, dw, अब यह हो जाएगा, गामा 3 by 2, गामा 3 by 2, गामा 3 by 2, अपन गामा 3 by 2 plus 3 by 2 plus 3 by 2 plus 1 नीचे गामा 3 by 2 plus 3 by 2 plus 3 by 2 हो जाएगा आपका 9 by 2 plus 1 यानि गामा 11 by 2 plus 1 इसको solve करेंगे तो 45 ABC आएगा solve कैसे करेंगे देखिए यह गामा 3 by 2 है इसको लिख सकते हैं गामा 1 by 2 plus 1 और यह हो जाएगा आपका 1 by 2 गामा 1 by 2 इस तरीके से हो जाएगा 1 upon 2 root pi यानि नूमरेटर में गामा 3 by 2 क्या जाएगा 1 by 2 root pi 1 by 2 root pi यानि 1 by 8 5 root pi यानि जो आएगा यह तो हो जाएगा 27 ABC और यह हो जाएगा 1 upon 8 by root pi upon अब इसमें आई गामा 11 बाइट तो गामा 11 बाइट पूलिक सकते हैं गामा 9 बाइट टू प्लेस वर ठीक है यानि यह हो जायेगा आपका 9 बाइट गामा 9 बाइट अभी बार बाइस को करेंगे इसका मतलब यह गामा 11 बाइट पूलिक को आएगा वह आएगा 9 बाइट इंटु 7 बाइट इंटू 5 बाइट इंटू 3 बाइट इंटू 1 बाइट ओ और यह गामा 1 बाइट तो इस तरीके से यह आपका यह 993 27 27 चैन्स को जाएगा और वहां पर एट एट कैंसिल हो जाएगा नीचे था ठीक है और यह कैंसिल हो गया एट और यह 975 35 और यहां पर आपका रूट पाई एक रूट पाई से कैंसिल हो जाएगा यानि क्या जाएगा फोर पाई अपाउन थार्टी फाइब है यह उपर आके इसका क्या जाएगा क्यारी जो नीचे आएगा सेवन फाइब थार्टी फाइब अपाउन फोर और रूट पाई अब इसको करते हैं पूरा जो पहले बताया था क्या आएगा यानि आया आपका अपाउन थार्टी फाइब फाइब फोर और यह हो जाएगा रूट पाई और यह भी कैंसल हो गया था एड़ तो यह यह कैंसल हो जाएगा यह उपर जाएगा फोर पाई एबी सी यानि आजाएगा फोर पाई आएगा फोर पाई एबी सी अपाउन थार्टी फाई अब यह नुमारेकल देखिए समझे कोई डाउट हो तो पूछे आप बगल में रफ कॉपी रखिए उसमें चेक कर लीजिए अब किसी को कोई डाउट हो तो पूछे आप पर यह बहुता है आप पास बुक होगी तो बुक में यह बना हुआ है यह जो है कुछ ऐसा होता है यह जिसे हम टू डाइमेंशनल में बता रहे हैं यह फीगा यू होता है इससे तो यह थ्री डाइमेंशनल में जब बनेगा तो इसका कि एक्से 165 अवाइव है यह जए यूँ आइसे बनेगा तो आप को यह फेशे होते होते हैं और द्रीडाइशन में जो फेज़ होते हैं वह आठ होते हैं यानी उसको आपकेंड कहते हैं अपकेंड में आठ होते हैं पेसर हर एक फेस का वाल जोड़ेगे तो तुन जाएगा इसलिए वह एग मैं कर लो हूँ आप जो आपके फेजिस होते होते हैं वह आपके कितने होते हैं चार होते हैं जब यह इस पर्टिकुलर की बात कर रहा हूं कि त्री डामेश्टर में से क्यूब की वाइट के फीगर हैं उसके फेज़े होते हैं कि समझ रहे हैं तो इस फीगर का जो फेज़ेज हैं वह आठ है तो आठ होने का मतलब है कि हर एक का वॉल्यूम जो है उसको एड़ करके टोटल हो गए टाइम स्क्रिपल इंतिगर भी टी एक्स इसने वह एट है कि समाधियों सब्सक्राइब इसका ट्रेसिंग में आज बुक हो या आप पास लैप्टॉप कुछ हो तो उसमें यह डालिये का देखिए अगला नेकल बताएं यह सर्वत आई यह बस मैं अरेंजमेंट है बस अरेंजमेंट है बस यहां कोई भी टीपल इंडिगेशन को सौल नहीं करना है अब अब लास्ट क्वेशन है यह लास्ट नमाइकल वो तू डिमेंशनल का है लिखा है यह नहीए लास्ट निथा लास्ट कन्ताएं रो एक्स वाई ईज के अंडर रूट आफ एक्स वाई तो है तो तो है तो कि अब यहां पर क्या है कि यहां पर जो थ्री डाम इंटिवर स्ट वैगर डियूं इसी तरह इंटिगर्ड ऑए इसी तरीकर मास हो जाएगा आपका double integer row dx dy तो यहां पर let x upon a की power alpha को u माल लिया है y upon b की power beta को v माल लिया है तो x हो जाएगा a u की power 1 by alpha और y हो जाएगा b v की power 1 by beta तो dx हो जाएगा a upon alpha u की power 1 by alpha minus 1 और dy हो जाएगा b upon beta b की power 1 by beta minus 1 तो जहां पर u और v जो है positive है and u plus b क्या है 1 है तो from equation 1 a हो जाएगा a b upon alpha beta double integral by constant है जो constant है वो बाहर हो जाएगा u की power 1 by alpha v की power 1 by beta minus 1 तो यह हो जाएगा area हो जाएगा a b upon alpha beta और यह हो जाएगा gamma 1 by alpha gamma 1 by beta upon gamma 1 by alpha 1 by beta इसलिए मास क्या हो जाएगा and double integral rho ds dy तो rho क्या है के अंडर root of xy की value निकाल लेंगे अब x के place पे हमें put करना है a u की power 1 by alpha तो हो जाएगा अंडर root में है तो अंडर root of a u की power 1 by 2 alpha इसी तरीके से अंडर root b v की power 1 by 2 beta और dx क्या है a upon alpha u की power 1 by alpha minus 1 dy है b upon beta v की power 1 by beta minus 1 du dv तो यह सब common हो के बाहर आ जाएगा जो constant है और इसके बाद उसको हम 1 upon 2 alpha गामा हो जाएगा गामा 3 upon 2 alpha gamma 3 upon 2 beta upon gamma 3 upon 2 alpha plus 3 upon 2 beta plus 1 तो इस question को देखिए इसके solution को कोई doubt हो तो पूछिए पूछिए झाल पर इंडिकरेशन में फार्मुकां होता है वह तो एंडिकों डी एक्स दी बाइड इजेट तो यहां पर चुक्ति डू डामेशनल है कैसे पता चुट डामेशनल है यह पीगर से मालूम हो गया है जो हमारे पास सिक्वेशन लिखें उसमें चैड़ वाला ठार्म ही नहीं है इ तो हो गया double integral rho dhdy और rho की value क्या है? कि under root of x y dhdy तो इसलिए k constant हो गया है अब under root of x y है तो under root of x की value क्या है आपकी? x की value है a u की power 1 by alpha ये under root of x y है तो लिखेंगे a u की power 1 by alpha और b v की power 1 by alpha तो under root हटके आजाएगा a की power 1 by 2 और u की power 1 upon 2 alpha इसी तरीके से into ये हो जाएगा b की power 1 by 2 है नहीं और v की power 1 upon 2 beta वही चीज लिखी है आपे जाएगा और नीचे alpha बीटा का बाहर आजाएगा तो बचेगा क्या है ये यू की power 1 upon 2 alpha और ये यू की power 1 upon alpha minus 1 तो इसका L से हम ले ले लेंगे तो आएगा यू की power 3 upon 2 alpha minus 1 इसी तरीके से v की power 3 upon 2 beta minus 1 और फिर जो फार्मूला है उसमें हम रख देंगे क्या है गामा गामा एल गामा एम अब तीसरा वाला है नहीं तो इसलिए इतना होगा गामा एल गामा एम अपान गामा एल प्लस एम प्लस वार्मूला तो एल और एम की value रख देंगे और हमारा solution आजाएगा देखें समझेये और हों को अह खेंőरा ने निशना सब्सक्राव की इसलिए गामा एजाएगा गामस्तिक की न póशना सबभे ti झाल झाल सब्सक्राइब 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 यह सब्सक्राइब तो यह इस टॉफिक में छी नमाइकल है आपके तो आप इनको तयार रखेगा पांश नमाइकल है तो इनको तयार रखेगा ठीक है और इस तरीके से इसमें एरिया और वाल्यूम जो है हम आपको पढ़ा चुके है सब्सक्राइब फस्ट में सब्सक्राइब फस्ट में तो इस तरीके से यूनिट कम्प्रीट हो गई है दूसरी यूनिट अब तीसरी यूनिट में जो एक लास्ट में टॉपिक है पहले वो पढ़ाएंगे तीसरी यूनिट है वो दो उसमें बाइफर्केशन एक है सीक्वेंज एक टॉपिक है उसी में टेस्ट वेस्ट है और दूसरा टॉपिक है तो हम इसको पहले पढ़ा रहे हैं क्योंकि कई प्लासेज में पढ़ा रहे हैं यह और इसके बाद जो है हम वो पढ़ाएंगे पहला तो यूरिट थार्ड में इसी को कोई डाउट तो नहीं स्कोर्शन लिए हैं आट है तो पूछ ली जी ना आगे बत है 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 डिश्ट इंटेग्रेशन दूप्रोवाइबिलिटी वाला भी कॉशन लाता है कोई है कहां आप है हम आपकी बास समझ नहीं पाएं है है इसर प यह हम यूनिट थार्ड में फूरियर स्रीज पढ़ाने जाना है चुकि यह कई क्लासेज में चल लाए यह तो इसलिए इसी को कांटीन्यू कर देते हैं जैसा कि आप में फर्स्ट में हमने बढ़ाया था मैकलरेन स्रीज और टेलर स्रीज तो आप यह जानते हैं मैकलरेन स्रीज और टेलर स्रीज का एक्सपेंशन हम लोग करते थे लेकिन किसी पॉइंट के नैवर हुड में फंक्शन का एक्सपेंशन करते थे तो वह फंक्शन कांटीन्यूस होना चाहिए अगर वह फंक्शन कांटीन्यूस है तभी हम तेलर स्रीज या मैकलरेन स्रीज का हम एक्सपेंशन कर सकते हैं यानि इस series को use में ले सकते हैं लेकिन अगर function discontinuous है तो हम function का expansion वहाँ पे नहीं कर सकते हैं तो ये कुछ ऐसे function आये जिनका हमें expansion करना था लेकिन वो discontinuous थे तो ये ज़रूरत पड़ गई तो इसलिए एक scientist थे Jack Fourier तो इन्होंने एक ऐसी series को ये जाद किया जिसमें continuous और discontinuous दोनों टाइप के function का expansion हो सके तो जो उसको जब एक्सपेंच जब उसको एजाद किया तब उसका नाव 4EA series रग दिया